पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना को आज हम लोग समझने जा रहे हैं। सबसे पहले ये समझेंगे कि कैसे इसमें अप्लाई करना है, इसका टर्म एंड कंडीशन क्या है, कौन अप्लाई कर सकता है, कौन लोग अप्लाई नहीं कर सकते हैं, और उसके बाद ये भी समझेंगे कि कितना आपको subsidy मिलेगा, कितना आपको पैसा अपने पॉकेट से लगाना पड़ेगा। एक चीज मैं पूरी तरह से क्लियर कर दूं कि ये किसी भी तरह का भ्रामक वीडियो नहीं है। जैसे यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो ऐसे बने हुए हैं जिसमें यह बताया गया है कि पीएम सूर्य घर में आपको फ्री में सोलर पैनल दिया जा रहा है। तो आपको बता दें, ना तो ये व्हाट्सएप फॉरवर्ड है और ना ही कोई भ्रामक वीडियो है। इसमें जो भी मैं आपको बताने जा रहा हूं वो सरकार के टर्म एंड कंडीशंस के हिसाब से बताने जा रहा हूं। एक चीज और क्लियर कर दूं, पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना में आप ऑफ ग्रिड कनेक्शन नहीं लगा सकते। इसमें अगर आपको subsidy चाहिए तो आपको ऑन ग्रिड कनेक्शन ही लगाना पड़ेगा। बहुत सारे लोगों ने मुझसे यह पूछा था कि हमारे राज्य में subsidy क्या है, तो आपको बता दें कुछ राज्य जो है अपने तरफ से भी subsidy देती है, जैसे उत्तराखंड हो गया, अदर राज्यों में साठ परसेंट subsidy है, उत्तराखंड में सत्तर परसेंट subsidy है, क्योंकि राज्य सरकार भी जो है अपने तरफ से subsidy ऐड करके देती है। तो उसके लिए आपको अपना राज्य कमेंट करना पड़ेगा, तभी मैं आपको बता पाऊंगा कि आपके यहां कितना subsidy चल रहा है अभी पीएम Surya Ghar Yojana में। अब सबसे पहले ये देखते हैं कि ये योजना किसके लिए है, कौन इस योजना में अप्लाई कर सकता है और कौन लोग इस योजना में अप्लाई नहीं कर सकते हैं। पीएम सूर्य घर में सबसे पहला शर्त यही रखा गया है कि जो आवेदक होगा इसका उसका भारत का नागरिक होना जरूरी है। दूसरा शर्त रखा गया है कि जो भी अप्लाई करेगा उसका अट्ठारह साल से ऊपर का उम्र होना चाहिए। तीसरा शर्त जो है वो समझने वाला है, थोड़ा पेंच वाला है। तीसरा शर्त रखा गया है कि गरीब और मध्यम वर्ग के लोग हैं वही इसका लाभ उठा सकते हैं। मतलब जिसके साल की आय जो है एक या डेढ़ लाख से अधिक होगी वो आवेदक अप्लाई नहीं किया जा सकता। इसमें क्लियर कहा गया है कि आवेदक की इनकम जो है डेढ़ लाख रुपए से ऊपर नहीं होनी चाहिए। मतलब पूरे परिवार का इनकम यहां नहीं जोड़ा गया है, यहां सिर्फ आवेदक का इनकम जोड़ा गया है। उसके बाद कहा गया है कि आवेदक के पास ओरिजिनल सारे डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, जो भी डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे वो सारे ओरिजिनल होने चाहिए। उसके बाद आपको बता दें कि अगर आप सरकारी एम्प्लॉय हैं तो उस कंडीशन में आप इसका लाभ नहीं उठा सकते। उसके बाद आपको यह समझना होगा कि जो लोग सरकारी एम्प्लॉय हैं या फिर जो लोग दो लाख से ज्यादा का सालाना कमा रहे हैं वो कैसे अप्लाई करें, किस योजना में subsidy के लिए अप्लाई करें। तो आपको बता दें कि रूफटॉप solar panel yojana जो है वो उन लोगों के लिए है जो सरकारी एम्प्लॉय हैं या फिर जो नॉर्मल जॉब वगैरह करते हैं जिनकी इनकम ज्यादा है, तो वो लोग रूफटॉप solar panel yojana में अप्लाई कर सकते हैं। उसमें उनको तीन किलोवाट तक साठ परसेंट तक subsidy मिलता है, कहीं में चालीस परसेंट तक subsidy मिलता है। आपको बता दें कि उस पर भी एक डिटेल वीडियो बनाया है जिसका लिंक आपको सोलर पैनल वाले प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। आप समझिए कि इस योजना का क्या क्या लाभ है और फिर समझते हैं कि कौन कौन सा पेपर आपको रेडी रखना है इस योजना में अप्लाई करने के लिए। PM Surya Ghar Yojana में अगर लाभ की एक सूची बनाई जाए तो ये सूची बहुत ही लंबी बनने वाली है। सबसे कॉमन लाभ आपको बता दूं कि यहां पर उपभोक्ता जो होंगे वो आत्मनिर्भर बन जाएंगे, वो बिजली घरों पर डिपेंडेंट नहीं रहेंगे और सरकार को इसका बहुत फायदा मिलने वाला है। ऐसा फायदा इसलिए मिलेगा क्योंकि बिजली घर में जो कोयला जलाए जाते हैं वो विदेशों से निर्यात किए जाते हैं और जितना ज्यादा परिवार जो है पीएम सूर्य घर से जुड़ेगा उतना कम बिजली घरों पे दबाव पड़ेगा। और आपको दूसरी बात यह समझना होगा कि सोलर पैनल लगाने से आप पर्यावरण बचा रहे हैं, पर्यावरण की मदद कर रहे हैं, ताकि वो जो कोयला जलने से धुआं हो रहा है, कार्बन का उत्सर्जन हो रहा है, उससे आप देश को बचा रहे हैं। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको यह समझना है कि जो भी खर्च लगेगा वो 10 से 15 साल में निकल जाएगा। अगर आप लोन भी लोगे तो 10 साल में लोन कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद ये पूरी तरह से आपको फ्री हो जाएगा। और अलग अलग सरकार जो है, राज्य सरकारें जो है फ्री बिजली का प्रलोभन जो देती है उससे आप बच जाओगे, क्योंकि आपके घर पर पहले से सोलर पैनल लगा रहेगा और फ्री बिजली जो सरकार दे रही है ये तो आपको भी पता है कि ये कहीं ना कहीं आपके ही पॉकेट पे दबाव डालने वाला है। उसके बाद ये समझिए कि ये जो मुफ्त घर बिजली योजना इसलिए नाम रखा गया है इसका क्योंकि एक समय पीरियड के बाद सोलर पैनल पूरी तरह से फ्री हो जाता है। तीन किलोवाट तक यहां सरकार जो है आपको साठ परसेंट का subsidy दे रही है। तीन किलोवाट के ऊपर अगर आप लगाते हो तो उसमें बीस परसेंट का subsidy मिलता है। इस subsidy का कैलकुलेशन कैसे किया जाता है ये मैं आपको आगे समझा दूंगा। ये सारे फायदा थे PM Surya Ghar Yojana का। अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो आप इससे जुड़िए और आप इसका लाभ उठाइए। आप समझते हैं कि इसमें आपको subsidy कैसे मिल रहा है, कितना आपको subsidy मिलेगा और कितना आपको अपने पॉकेट से लगाना पड़ेगा। ये जो subsidy कैलकुलेशन मैं आपको बताने जा रहा हूं इसको ध्यान से समझिएगा, क्योंकि जब आप सोलर पैनल लगवाने जाओगे तो आपको इसी subsidy कैलकुलेशन के हिसाब से subsidy दिया जाएगा। सबसे पहले यह समझिए कि सरकार कहती है कि अगर आप दो किलोवाट तक सोलर पैनल लगाते हो उस कंडीशन में आपको प्रति किलोवाट जो है तीस हजार का subsidy मिलता है। मतलब दो किलोवाट पे टोटल subsidy जो आपको बनेगा वो होगा साठ हजार रुपए का। अब ये समझिए कि कोई व्यक्ति अगर तीन किलोवाट का लगाता है तो उसके बाद क्या होगा, दो किलोवाट के बाद आप अगर एक किलोवाट का और लगाते हो तो उस कंडीशन में एडिशनल जो आप एक किलोवाट लगा रहे हो उस पर आपको मात्र अठारह हजार का subsidy मिलेगा। तो टोटल जो है तीन किलोवाट पे आपको जो subsidy मिलेगा वो होगा अठहत्तर हजार रुपए। अब ये समझिए कि एक किलोवाट में कितना बिजली जनरेट होता है। तो आपको बता दूं कि एक से दो किलोवाट लगाते हैं तो उस कंडीशन में आपको मैक्सिमम डेढ़ सौ यूनिट तक जो है बिजली जनरेट हो जाता है। दो सौ दो किलोवाट से तीन किलोवाट तक अगर आप लगाते हो तो आपको डेढ़ सौ से तीन सौ यूनिट जो है बिजली मंथली का जनरेट हो सकता है। तीन किलोवाट से अगर आप ज्यादा लगाते हो तो तीन सौ यूनिट से ज्यादा का बिजली आपको जनरेट होगा। ये टोटली डिपेंड करेगा कि आपके यहाँ मौसम कितना है, धूप का कितना है, कहां आपने सोलर पैनल लगाया है, इस हिसाब से सभी चीजें जो है आपको ध्यान देनी पड़ेगी। आप यूनिट को कैसे कैलकुलेट करें कि आपको कितना यूनिट उठता है, तो आप पिछले दो तीन महीने का बिजली बिल देखोगे उससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि आपके घर की रिक्वायरमेंट कितनी है। जैसे आप प्रति महीने जो है डेढ़ सौ यूनिट बिजली जला रहे हो तो उस कंडीशन में आप जो है तीन सौ यूनिट का सबसे तीन सौ यूनिट का पैनल लगाओ, डबल का पैनल लगाओ, ताकि आप एसी लगाओ, ताकि आप सभी चीजें आसानी से चला सको। और जब आप ऊपर फ्लोर बनाओ चाहे अगर घर बनाओ तो आपको बिजली की कोई कमी महसूस ना हो। अब एक सबसे कॉमन सवाल जो लोग पूछते हैं मुझसे कि अगर हम इससे subsidy लेते हैं तो हमें ऑन ग्रिड कनेक्शन लेना पड़ेगा, तो घर में जो इन्वर्टर रखा हुआ है उसे हम चार्ज कर सकते हैं कि नहीं? तो आप चार्ज कर सकते हो इन्वर्टर इजिली, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसमें सरकार की भी कोई रोक टोक नहीं है। अब ये समझिए कि क्या क्या पेपर्स आपको रखने पड़ते हैं रेडी PM Surya Ghar muft bijli yojana के लिए। सबसे इंपॉर्टेंट पेपर जो आपको चाहिए वो है आपका आधार कार्ड। आधार कार्ड के अलावा आपका पैन कार्ड आपके पास होना चाहिए जिससे आपकी आय पता चलती है। उसके बाद आपका पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए, वोटर आईडी कार्ड होना चाहिए, पासबुक होना चाहिए। इन सब के अलावा आय प्रमाण पत्र भी आपको बनाना पड़ेगा। बिजली बिल का कॉपी आपसे मांगा जा सकता है तो बिजली बिल का कॉपी आपको रेडी रखना होगा। छत की तस्वीर लगाना होगा और जहां पर आप सोलर पैनल लगाने जा रहे हैं उसका फोटो आपको क्लिक करके रखना होगा और साथ में आपका मोबाइल नंबर रहना होगा। आपको बता दें ये सारा डॉक्यूमेंट उसी व्यक्ति का होगा जिसके नाम पे बिजली बिल आता है और जिसके नाम पे आप अप्लाई करना चाहते हैं। अगर कोई ब्लड रिलेशन है तो उस कंडीशन में जो है दूसरा व्यक्ति भी अप्लाई कर सकता है। ये सारे डॉक्यूमेंट होने चाहिए। इसके बाद कई लोग जो है सूर्य Pradhan Mantri Surya Ghar Yojana में लोन लेना चाहते हैं तो कौन कौन सा बैंक आपको लोन देता है। और आपको बता दूं कि अगर आपको लोन की जरूरत नहीं भी है तो भी आप ले सकते हैं, क्योंकि लोन से आपका subsidy फिक्स हो जाता है और उसके बाद जो है आपको इसमें ब्याज दर भी बहुत कम लिया जाता है। तो समझिए कि लोन कौन कौन से बैंक से आप ले सकते हैं। PM Surya Ghar Yojana में जितने भी प्रमुख बैंक हैं वो सभी आपको लोन दे रहे हैं, जैसे कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का भी लोन का योजना है surya ghar yojana में, केनरा बैंक का भी लोन का योजना है, यूनियन बैंक का भी लोन का योजना है, एचडीएफसी बैंक का भी लोन का योजना है, आईडीबीआई बैंक हो गया, पंजाब नेशनल बैंक हो गया, आईसीआईसीआई बैंक हो गया, बैंक ऑफ महाराष्ट्र हो गया, यूको बैंक हो गया और इसके अलावा पेटीएम जैसे जितने भी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है वो लोग भी PM Surya Ghar Yojana के लिए लोन दे रहे हैं, क्योंकि ये सरकार चाहती है कि ज्यादा से ज्यादा लोग इससे जुड़े, इसीलिए बैंक भी चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा अपने लोन का एरिया को बढ़ा सके। तो आपको बता दें कि अपने नजदीकी बैंक में अगर आप जाके पता करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि वो बैंक जो है आपको PM Surya Ghar Yojana के तहत लोन दे रहा है या फिर नहीं दे रहा है। अब सबसे जरूरी चीज पे आते हैं कि कैसे एप्लीकेशन करना है और दूसरा जरूरी चीज कि कैसे कैलकुलेट करना है कि कितना पैसा आपको अपने पॉकेट से लगाना पड़ेगा। PM Surya Ghar Yojana में जो आप अप्लाई कर सकते हैं वो है P M Surya Ghar dot G O V dot in. G O V dot in देखकर ही आप अप्लाई कीजिएगा, क्योंकि व्हाट्सएप पे बहुत सारे मैसेज फॉरवर्ड किए जाते हैं जिस वेबसाइट के लास्ट में आपको जी ओ वी डॉट इन देखने को नहीं मिलेगा। जी ओ वी डॉट इन देखिए तभी अप्लाई कीजिए। और वेबसाइट खुलने के बाद आपको कुछ ऐसा नजर आएगा, यहाँ मोदी जी नजर आ जाएंगे और यहाँ पे आपको सभी PM Surya Ghar Yojana के बारे में डिटेल्स नजर आ जाएगी। और यहाँ कॉर्नर में आपको क्विक लिंक में यहाँ पर दिखेगा अप्लाई फॉर रूफटॉप सोलर। जैसे ही आप उसको अप्लाई कीजिएगा वहां पर आपको रजिस्ट्रेशन वाले फॉर्म पे आना है। यहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन कीजिएगा अप्लाई फॉर the rooftop, तो यहाँ आपको रजिस्टर करना है। इसमें आपको अपने स्टेट का नाम भरना होगा, उसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट का नाम भरना होगा, उसके बाद आपके यहाँ जो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड है वो उसका नाम खुद फिलफिल हो जाएगा। उसके बाद आपको अपना अकाउंट नंबर भरना है। यहाँ कई लोग अपना बैंक का अकाउंट भर देते हैं तो वो नहीं भरना है। बिजली बिल पे आपका एक अकाउंट नंबर होगा जिसको कंज्यूमर नंबर भी कहा जाता है, उसको भरना है। उसको भरने के बाद ये वाला जो आपको ह्यूमन चेक है, ये जो लिखा हुआ है इसी को सेम कॉपी करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और इसके बाद आपको अपना सारा डिटेल भरना होगा, सारा जो डॉक्यूमेंट्स मैंने बताया उन सब का स्कैन कॉपी आपको भरना होगा। ये सारा चीज भरने के बाद अब आते हैं कैलकुलेशन मेथड पे कि कैसे आप कैलकुलेट कर सकते हो कि आपको टोटल जो है कितना पैसा subsidy मिलेगा और कितना पैसा आपको लगाना पड़ेगा। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने ये पेज खुलकर सामने आ जाएगा। यहाँ पे आपको अपना स्टेट भरना है, यहाँ पे आपको अपना कैटेगरी भरना है, उसके बाद आपका मंथली का बिजली बिल कितना आता है वो एवरेज में भर देना है पिछले दो तीन महीने का देख के कि अप्रॉक्स में कितना आता है। उसके बाद आपको स्क्वायर मीटर में आपके छत का नाप है या फिर स्क्वायर फीट में आपको याद है उस हिसाब से इसको सेलेक्ट कीजिएगा। यहाँ पे आप टोटल चीज भरिएगा, अवेलेबल कितना है, उसके बाद कितना आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं और साथ में आपको ये भी भरना पड़ेगा कि कितना कैपेसिटी, कितना किलोवाट आप लगवाना चाह रहे हैं। उसके बाद अगर आपके पास लोड का ये है, लोड कैलकुलेशन है तो आप लोड कैलकुलेशन भी देखकर डाल सकते हैं, किलोवाट में आपके बिजली बिल में लिखा हुआ होगा। ये सारा डिटेल फिल करके जैसे ही आप कैलकुलेट पे क्लिक करोगे इसमें आपको एवरेज बता दिया जाएगा कि आपको कितना इन्वेस्ट करना पड़ेगा और कितना आपको इसमें subsidy मिल जाएगी। जो subsidy अमाउंट होगा उसको आप समझना कि आपको रिटर्न आ जाएगा और आपको जितना पैसा इन्वेस्ट करना होगा वो बचा हुआ अमाउंट होगा। उस बचे हुए अमाउंट को आप लोन पे भी ले सकते हो या फिर खुद का भी पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो। अब सबसे बड़ा सवाल यही आता है कि PM Surya Ghar Yojana से लेना सही है या फिर प्राइवेट से ले ले। देखिए, अगर आपका कैटेगरी आ रहा है surya ghar yojana के अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं तो अप्लाई करके फायदा उठाने में कोई दिक्कत नहीं है। सरकार एक अच्छा खासा subsidy दे रही है तो आप subsidy का लाभ उठाइए। अगर आप इस कैटेगरी में नहीं आ रहे हो तो भी आप प्राइवेट से लगवा सकते हो या फिर रूफटॉप solar panel yojana में अप्लाई करके उसके थ्रू लगवा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप प्राइवेट से भी लगाते हो तो बहुत सारे प्राइवेट वेंडर हैं जो अच्छा सोलर पैनल का सोल्यूशन प्रोवाइड कर रहे हैं, टाटा है या फिर ये है। घर का इन्वर्टर का बैटरी चार्ज करने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप ऑफ ग्रिड कनेक्शन नहीं लगवा सकते, हाइब्रिड कनेक्शन आप लगवा सकते हैं। कई स्टेट में इसकी अनुमति है, कई स्टेट में इसकी अनुमति नहीं है, तो आप अपना स्टेट कमेंट करोगे तो मैं आपको डिटेल में बता पाऊंगा। PM Surya Ghar Yojana के अलावा तीन किलोवाट पे कितना खर्च होगा, दो किलोवाट पे कितना खर्च होगा, एक किलोवाट पे कितना खर्च होगा, हर चीज के बारे में डिटेल वीडियो बनाया जिसको आपको सोलर पैनल वाले कैटेगरी में मिल जाएगा। आपके मन में कोई भी और सवाल हो सोलर पैनल से रिलेटेड तो कमेंट कर देना, मैं उसका जवाब जरूर दूंगा। हम सरकार से जुड़ी हुई जो भी योजना है, होम लोन से जुड़ी हुई, सोलर पैनल से जुड़ी हुई, गाँव की बहुत सारी योजनाएं आती है, शहर में घरों की बहुत सारी योजनाएं आती है, तो जो भी योजना आप तक नहीं पहुंच पाता है उन सब के बारे में डिटेल वीडियो लेके आते रहते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, Government Update को सब्सक्राइब करके हमारे साथ बने रहिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।